अगर आपका वोटर कार्ड बना है तो सरकार की तरफ से आपके लिए एक ज़रूरी सूचना है। अभी हाल ही में सरकार ने वोटर कार्ड से आधार कार्ड लिंक शुरू करना कर दिया है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप घर बैठे वोटर कार्ड से आधार कार्ड लिंक कर सकते हैं। तो चलिए बिना आपका कीमती टाइम लेते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वोटर कार्ड से आधार नंबर लिंक करने के लिए सबसे पहले आपको इस पोर्टल पर आ जाना है। इस पोर्टल का नाम N V S B dot in है। इस पोर्टल के लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। आप वहां पर से डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पर यूज़र नेम डाल लेना है और यहाँ पर पासवर्ड डाल लेना है और यहाँ पर कैप्चा डाल के लॉगिन कर लेना है। अगर आपका इस पर अगर अकाउंट नहीं बना है तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है डोंट हैव अकाउंट, और इस पर क्लिक करके यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल के कैप्चा डाल के और ओ टी पी इंटर करके और अपनी पर्सनल जानकारी देके आप इस पर अकाउंट बना सकते हैं। सो मेरा ऑलरेडी पहले से अकाउंट बना है तो मैं लॉगिन कर लूँगा। तो जैसे ही आप पोर्टल में लॉगिन करते हैं आपको कुछ ऐसा डैशबोर्ड देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन ऑफ आधार नंबर यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देता है, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों ध्यान रहे, अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर कुछ ऐसा एरर भी देखने को मिल सकता है, जैसे please update your EPIC number. So आपको यहाँ पर से आपको अपनी माई प्रोफाइल में आ जाना है। माई प्रोफाइल ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन आएंगी और यहाँ पर एडिट प्रोफाइल का एक ऑप्शन आएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप एडिट प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल जानकारी दिखाई देंगी और यहाँ पर आपको एक इंटर इपिक नंबर का भी ऑप्शन दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको अपना वोटर कार्ड नंबर डाल देना है। दोस्तों वोटर कार्ड नंबर को ही इपिक नंबर बोलते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना वोटर कार्ड नंबर डाल लेता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर जो कैप्चा है ये फिल कर देना है। इसके बाद सेंड ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी चले जाएंगी। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर कर देना है और इसके बाद अपडेट डिटेल्स पर क्लिक कर देना है। अब आपकी प्रोफाइल अपडेट हो जाएंगी। अब आपको जो पहला एरर आ रहा था वो अब एरर नहीं आएगा। सो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं अब एरर नहीं आ रहा है। अब आपको यहाँ पर प्रारूप सिक्स बी इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे आपकी यहाँ पर पूरी डिटेल्स आ जाएंगी, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और यहाँ पर ईमेल आईडी डाल देना है।
इसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा I have a Aadhaar number. तो अगर आपके पास आधार नंबर है तो आपको यहाँ फर्स्ट ऑप्शन को क्लिक रहने देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर आधार नंबर डाल देना है और यहाँ पर प्लेस डाल देना है और यहाँ पर डेट ऑटोमेटिक फिल रहेंगी और यहाँ पर कैप्चा एंटर कर देना है। सो, अगर आपके पास अगर आधार कार्ड अभी अगर करेंट में मौजूद नहीं भी होता है तो आप इस सेकंड ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर आप जो भी डॉक्यूमेंट देना चाहते हैं उस डॉक्यूमेंट को भी दे सकते हैं और यहाँ पर से उस डॉक्यूमेंट की फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। सो मैं आधार कार्ड नंबर ही देना चाहूँगा तो मैं फर्स्ट ऑप्शन पे ही क्लिक रहने दूँगा। सो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मैंने अपनी जानकारी फिल कर दी है। इसके बाद आपको प्रीव्यू बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप प्रीव्यू बटन पर क्लिक करेंगे आपकी यहाँ पर जानकारी दिखने लगेंगी और इसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे आपकी रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएंगी और आपको यहाँ पर एक रेफरेंस नंबर भी मिल जाएगा। आप इस रेफरेंस नंबर को नोट करके रख सकते हैं और इसे ट्रैक भी कर सकते हैं। ट्रैक करने के लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी रेफरेंस आईडी इंटर कर देना है और इसके बाद ट्रैक स्टेटस बटन पर क्लिक कर देना है। सो दोस्तों अभी ये जो मैंने रिक्वेस्ट करी है ये अभी तुरंत ही करी है, इसलिए यहाँ पर रिकॉर्ड not found बता रहा है। सो अगर आप भी अगर अभी तुरंत में अगर रिक्वेस्ट करते हैं तो आपको भी कुछ ऐसा ही रोड देखने को मिल सकता है। तो अगर आप अगर कुछ समय बाद अगर इसको अगर रेफरेंस नंबर डाल के देखेंगे तो आपको यहाँ पर आपका क्या स्टेटस है वोटर कार्ड से आधार नंबर लिंक का, तो यहाँ पर स्टेटस दिखने लगेगा। सो दोस्तों इस तरह आप इस पोर्टल की मदद से घर बैठे बड़ी ही आसानी से वोटर कार्ड में आधार नंबर लिंक कर सकते हैं। दोस्तों वोटर कार्ड में आधार नंबर लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका वोटर कार्ड नंबर भी बंद हो सकता है। सो फ्रेंड्स आपको यह वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। और अगर आपको इस पोर्टल पर वोटर कार्ड में आधार नंबर लिंक करते समय अगर कोई समस्या आती है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपके कमेंट के रिप्लाई जरूर करूंगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में एक और यूजफुल वीडियो अपडेट के साथ। Thank you.